Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope you all are well and your examinations preparation must be going well also. तो in the last previous video हम लोगों ने taxonomy की इंट्रोडक्शन वीडियो देखी थी, जिसमें हमने आपको लिटरली इंट्रोडक्शन ही दिया था। बहुत छोटी छोटी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी जो आपको अभी को हेल्प करेंगी, मतलब एक बेस मैंने आप लोगों का अच्छा सा बना दिया है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने देख लिया है सब कुछ। एक चीज़ रिमेनिंग है alpha beta and gamma taxonomy, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी आप लोगों के लिए, मेरे पास वो टर्म्स भी हैं, ठीक है। तो वो चिंता मत करो, कुछ भी छूटेगा नहीं। आज की जो हमारी न्यू वीडियो है इसमें हम लोग 123 प्लस न्यू टर्म्स के बारे में देखेंगे, ठीक है। ये जो टर्म्स है ना, इस टर्म्स के अलावा आपको taxonomy में एक भी एक्स्ट्रा टर्म नहीं दिखेगा, यही टर्म है। और 123 प्लस बोल रही हूँ तो आप सोच रहे होगे ओ my God इतना ज़्यादा टर्म्स हम कैसे याद करेंगे। तो आपको इसमें से बहुत सारे तो पहले से पता है और जो नहीं पता है मैं वो इस तरीके से पढ़ाऊंगी कि आप लोगों को एकदम रट्टा हो जाएगा, एकदम रट्टा, ठीक है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, अगर न्यू है तो देर मत करिए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और taxonomy की पूरी की पूरी पूरी की पूरी मतलब एक सब्जेक्ट जो होता है ना उसको हलवा बना लो, ठीक है। क्योंकि BSc 2nd semester जो है वो पूरा का पूरा taxonomy है, एमएससी में भी taxonomy बहुत ज़्यादा काम आता है और रिलेटेड टर्म्स जो मैं बताऊंगी वो तो हर जगह काम आएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स चाहिए होंगे तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Just click on it and you will reach on my channel. तो दो काम करो, यहाँ पर सब्सक्राइब करो, वहाँ पर फॉलो करो, उसके बाद तो सब कुछ हलवा है, लिटरली हलवा है, ठीक है। Now let's move on the video. Descriptive terminology. Descriptive मतलब क्या होता है, मैं आज बस आप लोगों को इतना बताऊंगी कि ये ये टर्म अभी नोट करो अपनी कॉपी में, ठीक है। इसके बाद हम इसको डिस्कस करेंगे बढ़िया से और बढ़िया से हर चीज़ मैं आपको समझाऊंगी। आज जितना बताऊंगी टर्म उसको नोट करना, और सभी के सभी टर्म्स आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो इसलिए नोट करते चलना, ठीक है। अब देखो होता क्या है, जब भी हम taxonomy पढ़ते हैं तो जो भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है, कैरेक्टरिस्टिक्स जितने भी हमें पता चलते हैं, उन सभी को हम सेमी टेक्निकल लैंग्वेज में लिखते हैं। किस लैंग्वेज में? Semi technical language. और सेमी टेक्निकल लैंग्वेज क्या होती है, लाइक मान लो कि मुझे आपको बताना है कि एक मैंने एक ऐसा प्लांट देखा, मैंने एक ऐसा प्लांट देखा जो कि ना बहुत ड्राई एरिया में रहता है, बहुत ड्राई एरिया में रहता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको इतना बड़ा वर्ड बोलूँगी, मैंने एक ऐसा प्लांट देखा जो कि बहुत ड्राई एरिया में रहता है। इससे बढ़िया मैं आपसे बोलूँगी क्या, इससे बढ़िया मैं आपसे बोलूँगी कि मैंने एक जीरोफाइट प्लांट देखा। क्या देखा? जीरोफाइट प्लांट देखा, ठीक है। अब जीरोफाइट का मतलब ही होता है, जीरो मतलब होता है ड्राई, ठीक है। जीरो मतलब आप लोगों का होता है ड्राई, एंड फाइट मतलब आप लोग हमेशा से जानते हो प्लांट्स, ठीक है। तो देखो कितना इजी था ना। अब डेफिनेशन जीरोफाइट की लिखोगे तो भाई वो बहुत ज़्यादा पेज लेगा, और taxonomy में ये चलता नहीं है, ठीक है। taxonomy में ऐसे एकदम ऐसे बोलते हैं ना, सीधा बोलो, ज़्यादा घुमाओ नहीं, जलेबी की तरह मत घुमाओ, सीधा बोलो। तो taxonomy में आपको जो लिखना है एकदम सीधा लिखना है, कुछ घुमाना नहीं है, कोई डेफिनेशन नहीं देनी है, जस्ट आपको टर्म्स लिखने हैं। क्या लिखने हैं? टर्म्स लिखने हैं। तो उन्हीं टर्म्स के नेम आज मैं आपको बताऊँगी, ठीक है।
अब देखो बहुत सारे, अ, टर्म्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे रूट से रिलेटेड कौन से टर्म्स हैं, अ, स्टेम से रिलेटेड कौन से टर्म्स हैं, लीफ से रिलेटेड कौन से टर्म्स हैं, इनफ्लोरेसेंस, फ्लावर से रिलेटेड कौन से टर्म्स हैं। तो ये सब बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। फ्लावर में ही आप ना डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स कैलिक्स से रिलेटेड देखोगे, फिर कोरोला से रिलेटेड देखोगे, एंड फिर गाइनोशियम से, एंडोशियम से। तो ये सब चीज़ें आपको अभी मैं बस आप लोगों को टर्म्स बताऊंगी, ठीक है। तो देखिए हैबिट, सबसे पहला जो आप लोगों का काम है हैबिट समझो। हैबिट क्या होता है भाई कि रह कैसे रहे हैं, मतलब उनको क्या छोटे होकर के रहना पसंद है, हाँ नन्ना मुन्ना रह, रह करके मतलब रहना है, या फिर श्रब थोड़ा सा ऐसा मीडियम होना है कि हाँ चलो हम अच्छे दिखेंगे, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े, ठीक है। या फिर ट्री बनना है भाई एकदम ही बड़े, मेरे से नीचे कोई रहेगा, हम किसी को अपने ऊपर नहीं जाने देंगे, ये बन के रहना है। तो आपको समझ में आया एक एडाप्टेशन है कि आप कैसे रह रहे हैं। वो ट्री जो आप, आप जो भी प्लांट देख रहे हो वो हर्ब है, वो छोटू सा प्लांट है, या श्रब है मीडियम साइज़ का है, या फिर ट्री है बहुत बड़ा है। ये चीज़ आपको कंसिडर करना पड़ेगा जब भी आप किसी प्लांट को देखोगे तो। फिर लाइफ स्पेन कि भाई ये बताओ वो एनुअल है क्या, एक ही साल में मर वर जा रहा है अपना, अ, क्या कहते हैं फ्रूट रूट दे करके वो एक ही साल में चल दे रहा है, या फिर बाइनियल है, या फिर दो साल में, एक साल में भाई वो ग्रोथ अच्छी कर रहा है, फिर दूसरे साल में आपको दे रहा है प्लांट, अ, मतलब फ्रूट ये सब। फिर पेरिनियल है, मतलब कि एक बार लगा दो ज़िंदगी भर खाओ, मतलब ज़िंदगी भर खाओ, ठीक है, ये वाला चीज़ है। तो ज़िंदगी भर क्या खाते हो आप बताओ, एक बार अगर लगा दिया तो आप आम ले लो ना, ठीक है, जब तक आप खुद नहीं उसको काट के फेंकोगे वो बेचारा आपको एकदम बढ़िया से खड़ा रहेगा, एकदम ट्री, ठीक है, और आपको बहुत सारा आम देगा। तो ये भी आप मतलब लाइफ स्पेन देखते हो। फिर हैबिटेट क्या है, हैबिटेट मतलब कि कहाँ रह रहे हैं, जैसे आपकी लोकेलिटी में आप एक जगह पर रह रहे होगे, अपने घर में रह रहे हो, वैसे ही ये कहाँ रहते हैं, क्या ये टेरेस्ट्रियल पे रहता है, मतलब अगर आपने कोई प्लांट लिया और आप खुद से पूछो अच्छा ये टेरेस्ट्रियल मतलब मेरे को ये प्लांट मिला कहाँ है, ये लैंड पर मिला है या फिर ये वाटर पर मिला है, या फिर ये किसी दूसरे ट्री पर मिला है, या फिर ये किसी ड्राई एरिया में मिला है, या फिर ये बहुत ज़्यादा सेलाइन वाटर मतलब जिसमें बहुत वाटर में बहुत नमक हो उस जगह पर मिला है। तो आप बताओगे ना कि हाँ अच्छा ये जो प्लांट है ये प्लांट हमेशा ही आ, दूसरे प्लांट्स पर क्या करता है, ग्रो करता है, दूसरे से अपना न्यूट्रिशन लेता है। तो आप, आप इसको एपीफाइट बोल दोगे। समझ में आया? तो आपको हैबिटेट में ये चार पांच टर्म्स याद करने हैं। आप अगर रूट है, ठीक है, आप वेजिटेटिव कैरेक्टर की बात करेंगे, रूट स्टेम एंड लीफ, तो रूट में आप क्या बोलोगे कि अच्छा रूट, रूट भाई टैप रूट सिस्टम है या एडवेंटिशियस रूट सिस्टम है, तो याद रखना डाइकोटिलिडॉन और मोनोकोटिलिडॉन। देखो हाँ ये तो मैं बताना ही भूल गई, सबसे पहले तो आपको डाइकोटिलिडॉन और मोनोकोटिलिडॉन समझना बहुत ज़रूरी है। तो जो सबसे पहले मेरी वीडियो आएगी वो डाइकोटिलिडॉन और मोनोकोटिलिडॉन पे आएगी, अच्छे से ट्रिक के साथ उसको रटवाऊंगी, उसके बाद आगे बढ़ूंगी, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा अच्छा इसका जो रूट है ये क्या है, ये टैप रूट है या फिर एडवेंटिशियस रूट है, ठीक है। तो मान लो, मान लो ठीक है कि आपने एक प्लांट देखा, ठीक, आप गए हर्बेरियम के लिए कलेक्ट करने, आपने उस प्लांट को देखा, क्या आप प्लांट लिटरली उखाड़ोगे देखने के लिए कि ये टैप रूट है या एडवेंटिशियस रूट है? नहीं ना, आप नहीं उखाड़ोगे। अगर आपको फैमिली पता चल गई कि ओ this is from Caryophyllaceae family, तब आप कहोगे अच्छा इसका तो फिर टैप रूट होगा या फिर एडवेंटिशियस रूट होगा, समझ रहे हो। तो आप उस टाइम हर प्लांट को ऐसे उखाड़ते तो चलोगे नहीं, ठीक है। तो taxonomy इसीलिए ज़रूरी होता है बच्चों के लिए पढ़ने के लिए, ठीक है। स्टेम में आप देखते हो कि जो स्टेम है वो कॉल्यूशेंट है, ए कॉल्यूशेंट है, कॉल्यूशेंट है, या फिर ब्रांच्ड है या अनब्रांच्ड है। इरेक्ट मतलब एकदम खड़ा हुआ है या फिर बेचारा ऐसे लेटा हुआ है, दूसरे का सहारा लेके बस चल रहा है, जैसे मनी प्लांट होता है। या एरियल है, स्टेम एरियल है, सब एरियल है, या फिर अंडरग्राउंड है। लाइक पोटैटो में तो स्टेम ही है ना जो अंडरग्राउंड हो रहा है और उसी की मॉडिफिकेशन है स्टेम की, तो वो तो अंडरग्राउंड है। लेकिन और जो है वो एरियल भी होती है, जैसे अभी स्टेम आप बहुत सारा देख सकते हो, मैंगो का ही देख लो, स्टेम तो ऊपर है ना, ठीक है। तो ये भी आप एक टर्म्स याद करोगे। फिर लीव्स देखोगे, लीव्स में फिर आप जाओगे तो फिलोटैक्सी दिखोगे, अ, मतलब फिलोटैक्सी क्या है कि अब अरेंजमेंट देखोगे कि भाई लीफ की अरेंजमेंट कैसे है, ठीक है, क्या वो अपोजिट पे है, क्या वो ऐसे अपोजिट पे है, या फिर भाई ये बताओ क्या वो ऐसे अल्टरनेट है, ठीक है, ये सब आप देखोगे। फिर आप पेटियोलेट या सेसाइल देखोगे, मतलब आप लीफ का ये चीज़ देखोगे कि ये जो लीफ है वो डायरेक्ट स्टेम से मतलब अटैच्ड है, ये है, या फिर स्टेम से अटैच होने के लिए वो छोटे से स्टेम का सहारा ले रही है। तो आप देखोगे कि भाई जहाँ पर ये छोटा सा चीज़ नहीं है वो पेटियोलेट है, अ, सेसाइल है, और जहाँ पर ये है वो पेटियोलेट है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ें मैं आपको ना बहुत अच्छे से एकदम बताऊंगी, इसके लिए अगली वीडियो आएगी, मैं बस यहाँ पे टर्म्स बता रही हूँ। फिर आप लीफ के ड्यूरेशन के बारे में बात करोगे, स्टिप्यूल्स की बात करोगे, leaf margin, leaf incision, leaf के शेप कैसे हैं, इन सभी के बारे में आप बताओगे। फिर फ्लावर देखो भाई, फ्लावर में आप बताओगे कि क्या ये फ्लावर ब्रैक्टिएट है या फिर ये फ्लावर ई ब्रैक्टिएट है, क्या ये ब्रैक्टियोलेट है या ई ब्रैक्टियोलेट है, आप पहले ये लिखोगे। फिर आप लिखोगे कि क्या ये पेडिसिलेट है, सब सेसाइल है या सेसाइल है। फिर लिखोगे कि भाई कंप्लीट फ्लावर है या इनकम्प्लीट फ्लावर है। कंप्लीट इनकम्प्लीट क्या होता है, देखो जिसमें चारों मतलब कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोसियम, ये चारों प्रेजेंट है तो वो कंप्लीट हुआ, और जिसमें नहीं प्रेजेंट है कोई एक भी, कोई एक भी जो है वो नेचुरल फॉर्म में अगर नहीं प्रेजेंट है। अब ये नहीं कि आप उठे और गए और उसका कैलिक्स उखाड़ के फेंक दिया और कहे कि अरे ये तो इनकम्प्लीट बन गया, ये नहीं, नेचुरल फॉर्म में अगर नहीं, अगर वहाँ पर प्रेजेंट है इन चारों में से, तब वो हो जाएगा आपका इनकम्प्लीट। फिर आप देखोगे ये रेगुलर है या इरेगुलर है, काटने पे मतलब ये काटने पर ऐसे सिमेट्री कौन सी आ रही है, एक्टिनोमॉर्फिक आ रही है, जाइगोमॉर्फिक आ रही है, एसिमेट्रिकल है, कोई सिमेट्री ही नहीं है, या फिर इनका जो सेक्सुअल है वो यूनिसेक्सुअल है या फिर होमोप्रोडाइट, हर्माफ्रोडाइट है, मतलब कि इनके जो मेल और फीमेल हैं वो अलग-अलग, अ, प्लांट्स पर हैं या एक ही प्लांट्स पर हैं, ये देखोगे। फिर hypogynous, perigynous, epigynous, hypogynous, perigynous, epigynous मतलब कि ओवरी जो है क्या वो ऊपर है अदर, अ, पार्ट के या फिर नीचे है या फिर बीच में है, ये आप देखोगे। फिर साइक्लिक, नॉन साइक्लिक, फिर आप देखोगे कि पेटल्स क्या है भाई, चार पेटल है, पांच पेटल है, छः पेटल है आपके, आप ये गिनोगे तो अगर पाँच होंगे तो पेंटामेरस, चार होंगे तो टेट्रामेरस, तीन होंगे तो ट्राईमेरस। फ्लावर से रिलेटेड आपको ये सारे टर्म्स को याद करने पड़ेंगे, ठीक है। याद नहीं करना पड़ेगा यार, देखो बहुत ईजी है, मैं सब आपको अच्छे से एकदम रटवा दूंगी, ठीक है। फिर इन्फ्लोरेसेंस में देखो बहुत सारे इन्फ्लोरेसेंस अभी तक तुमने पढ़े होंगे, लेकिन अभी जो है ना, अभी ये तीन आप लोगों के लिए ना डायमंड है, ठीक है। क्या है? डायमंड है। डायमंड मतलब मेरी लैंग्वेज में इतना इंपॉर्टेंट, इतना इंपॉर्टेंट कि लाइफ में इससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होगा अगर आप बायो के स्टूडेंट हो तो, ठीक है। तो आपको समझना है कि साइथियम ये कैसा इन्फ्लोरेसेंस है वर्सिसिलास्टर हाइपेंथोडियम। क्यों मैंने इंपॉर्टेंट बोला? क्योंकि ये आप लोगों के ना सब्जेक्टिव पेपर में एकदम एज इट इज़ ही आ जाता है कि चलो भाई डिफाइन करो इसको, एक पेज में लिख के दिखाओ, ठीक है। या फिर आप लोगों से डायरेक्ट पूछता है कि इस फैमिली में कौन सा इन्फ्लोरेसेंस पाया जा रहा है, जब आप एमएससी के एंट्रेंस दोगे या फिर कहीं और भी एंट्रेंस दोगे तो डायरेक्ट पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको एकदम रटना है, इसको भी ये मेरा काम है, मैं रटवाऊंगी, ठीक है। फिर मान लो आप आओगे कैलिक्स पे, अब आपने सब कुछ कर लिया, अब आप कैलिक्स पे आओगे, ठीक है। अब हमें कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गायनोशियम जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है उनको हमें क्या करना है, बताना है। तो कैलिक्स जो है सबसे पहले आप उसमें ये मेंशन करोगे कि भाई सेपल कितने हैं। कैलिक्स मतलब क्या होता है, ग्रुप, ग्रुप ऑफ सेपल है, उसी को हम कैलिक्स बोलते हैं। तो सबसे पहले ये देखोगे अच्छा सेपल का पहले नंबर गिनोगे उस फ्लावर में कि कितने सेपल हैं, ठीक है, पहला आप ये मेंशन करोगे। फिर पॉलीसेपेलस है या गैमोसेपेलस है, सेपल जो है वो फ्यूज्ड है, गैमो मतलब फ्यूज होता है, या पॉली मतलब फ्री, मतलब फ्री है, ठीक है। फिर आप देखोगे कि शेप कैसा है भाई इनका, कैम्पेन्यूलेट है, यूरिकोलेट है, ट्यूबुलर है, बाइलेबिएट है, कैरियोकस है, डेसिडियस है, परसिस्टेंट है, कैसा है, ठीक है। फिर एस्टिवेशन, एस्टिवेशन पे तो एक प्योर वीडियो बनेगी क्योंकि ये आपके कैलिक्स कोरोला दोनों में आपको बताना है, तो इस पर मैं एकदम बढ़िया से वीडियो ट्रिक एंड टिप्स के साथ बनाऊंगी तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। एस्टिवेशन में देखोगे कि ये वेलवेट एस्टिवेशन शो कर रहा है, ट्विस्टेड शो कर रहा है, इम्ब्रिकेट, क्यूनिकुलर या वैक्सिलरी, ठीक है। तो ये आपको कैलिक्स में लिखना होगा। कोरोला में भी सेम है, सेम है, ठीक है। सबसे पहले आप नंबर ऑफ पेटल्स लिखो, कितने पेटल हैं, पॉलीपेटलस है, गैमोपेटलस है, और फिर स्पेशलाइज शेप देखो कि कैरोफिलस, कैरोफिलस है, रोजेलस है, पेपिलिनुलस है, ट्यूबुलर है, बाइलेबिएट है, और फिर उसकी एस्टिवेशन लिख दो। ये दोनों के दोनों सेम है, ठीक है। उसके बाद एंड्रोशियम, एंड्रोशियम में आपको बहुत सारे टर्म्स देखने को मिलेगा। सबसे पहले इसमें भी नंबर ऑफ स्टेमन लिखो, कितने स्टेमन है इसको कंसिडर करो। फिर पॉलीएंड्रस है, मोनोएडल्फस है या फिर डाइएडल्फस है, पॉलीएडल्फस है या फिर सिंजिनेशियस है, सिनेंड्रस है, क्या है ये लिखो। उसके बाद इपीपेटलस है, इपीफिलस या फिर डाइडेनमस, टेट्राडाइनमस, हेट्रोडाइनमस, ये सब आपको कंसिडर करना है। फिर आपको बताना है diplostemonous, obdiplostemonous, antipetalous, monothecous, bithecous, इन सब में से क्या है। तो देखो ऑब डिप्लोस्टेमिनस जो है ये ना आप लोग मतलब इसको भी डायमंड, ठीक है, क्या है भाई, ये है डायमंड, ठीक है, क्योंकि ये इतना बार पूछा गया है ना पेपर में, इतनी बार पूछा गया है कि I can't tell you कितना मैं काउंट करूं, बहुत बार पूछा गया है इसको, ठीक है। तो रट लेना इसको, ठीक है। ऑब डिप्लोस्टेमिनस को मैं बता सकती हूँ कि फैमिली जो है ऑब डिप्लोस्टेमिनस किस फैमिली में पाया जाता है, कैरोफिलेसी।
आगे मैं बताऊंगी कैरोफिलेसी का ये स्पेशलाइज कैरेक्टर है, तो इसको भी अच्छे से याद करना पड़ेगा। मोनोथिकस है या फिर बाईथिकस है, इसमें बताना होगा। अटैचमेंट क्या है भाई, स्टेमन की अटैचमेंट कैसी है, एंडनेंट है, बेसिफिक्स्ड है, डॉर्सीफिक्स्ड है, मार्जिनल है, इंट्रोज है, एक्सट्रोज है, एंड्रोफोर प्रेजेंट है या नहीं, गाइनोस्टीजियम प्रेजेंट है, है या नहीं, या गाइनोस्टीमियम प्रेजेंट है, आपको ये सब भी बताना पड़ेगा, ठीक है। लाइक अब देखो गाइनोशियम लास्ट बचा है, फिर मैं एक और चीज़ आप लोगों को बताऊंगी। गाइनोशियम में भी सेम है कि नंबर ऑफ कार्पेल्स लिखो, मोनोकार्पेलरी लिखो, बाई कार्पेलरी, इन दोनों में से क्या है, या तो मोनो होगी या तो बाई होगी, दोनों तो होगी नहीं ना, तो या तो मोनो लिखो या तो बाई लिखो, या फिर ट्राई लिखो या टेट्रा लिखो, पेंटा लिखो, ये सब थोड़ी लिखना है, इसमें से कोई एक लिखना है, ठीक है। फिर नंबर ऑफ चैम्बर लिखो, क्या चैम्बर यूनिलॉक्यूलर है, एक ही चैम्बर है, दो चैम्बर है, बाईलॉक्यूलर है, ट्राईलॉक्यूलर है, टेट्रालॉक्यूलर है, पेंटालॉक्यूलर है, मल्टीलॉक्यूलर है, क्या है ये आपको देखना है। फिर एपोकार्पस है या सिनकार्पस है, प्लासेंटेशन कैसा है भाई, मार्जिनल है, एक्साइल है, पैराइटल है, बेसल है, फ्री सेंट्रल है, सुपरफिशियल है, कैसा प्लासेंटेशन है ये आपको याद रखना है। और प्लासेंटेशन बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव में ना बहुत पूछा जाता है, चिंता नहीं करो, मैं ऑब्जेक्टिव भी बहुत अच्छे से तैयार कराऊंगी। बस ये है कि लॉयलिटी के साथ मेरे चैनल को फॉलो करना, उससे ज़्यादा आपको कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। रोज़ छः बजे आपको वीडियो मिलेगी, आराम से आ जाना, प्रीमियर लगा होगा, बैठ बैठ के इंतजार कर लेना पाँच मिनट कि छः बजने वाला है, दीदी की वीडियो आने वाली है, ठीक है, ये कर लेना। फिर लास्ट में आप ओव्यूल लिखोगे, फिर फ्रूट लिखोगे, फिर floral formula and floral diagram, बस इनफ। आपने एक फैमिली को बहुत अच्छे से कंसीडर कर दिया है, आपने डिस्क्रिप्शन उसके बारे में लिख दिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ कि जितने भी टर्म्स मैंने बताए, ठीक है, जितने भी टर्म्स बताए, लाइक अगर मैं आपसे बोलूँ कि मैंने लिखा है हैबिट, ठीक है, आपने लिखा, आपने रेननक्यूलेसी में लिखा हैबिट, ठीक है, तो आपको ये तीनों नहीं लिखना है कि हैबिट में हम लिख रहे हैं हर्ब, श्रब एंड ट्री, ये तीनों थोड़ी लिखना है। आपको ये लिखना होगा, अगर वो हर्ब होगा तो आप हर्ब लिखोगे, श्रब होगा तो श्रब लिखोगे, ट्री होगा तो ट्री लिखोगे। वैसे ही लाइफ स्पेन में अगर वो एनुअल होगा तो एनुअल लिखोगे, बाइनल होगा तो बाइनल लिखोगे, पेरिनियल होगा तो पेरिनियल लिखोगे, ठीक है। तो ये सारे टर्म्स नहीं, घबराना नहीं, इतने सारे टर्म्स आपको एक ही फैमिली में नहीं लिखना है, आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा अगर आप ये सारे टर्म्स समझ लोगे, क्योंकि आपको हर हैबिट के आगे हर्ब लिख दो, लाइफ स्पेन के आगे एनुअल लिख दो, हैबिटेट के आगे टेरेस्ट्रियल लिख दो, तो ऐसे लिखोगे तो एक फैमिली को याद करना भी बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। और वैसे तो नोट्स मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी, खुद ही पढ़ाऊंगी सारी फैमिली, तो चिंता करने की कोई बात है नहीं। इस अब इसमें मैंने जितने भी टर्म्स बताए इनका एक्सप्लेनेशन कैसे दूंगी, तो देखो सबसे पहला मैं इसके बाद से जो वीडियो अपलोड करूंगी वो डाइकोटिलिडॉन और मोनोकोटिलिडॉन के बारे में पढ़ाऊंगी, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी उसमें दूंगी जिससे आपका वो कन्फ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। बच्चों को बहुत कन्फ्यूजन होता है। सेकंड मैं आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूंगी habit and habitat life span, ठीक है। ये तीन जो है उस उससे जितने भी रिलेटेड टर्म है मैं वो दूसरे वीडियो में कवर करूंगी। तीसरा वीडियो आएगा इसके बाद आप लोगों का, जिसमें मैं वेजिटेटिव जो पार्ट है जैसे कि रूट, स्टेम एंड लीफ, उससे रिलेटेड जितने टर्म्स होंगे मैं उनको बताऊंगी। उसके बाद फिर आप लोगों के लिए फ्लावर आएगा, ठीक है, फ्लावर की वीडियो आएगी, फ्लावर में जितने भी टर्म्स होंगे और अच्छे से मैं एकदम आप लोगों को फ्लावर समझा दूंगी, वो उस पर एक वीडियो आएगी। फिर फ्लावर के बाद इन्फ्लोरेसेंस आएगा, ठीक है। इन्फ्लोरेसेंस के बाद आप लोगों के लिए ये जितने भी कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम है, ये सब आएंगे। और उसके बाद एस्टिवेशन एक वीडियो है वो आएगा, और अगर आप प्लासेंटेशन बोलोगे तो प्लासेंटेशन भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक ना कि आप लोगों का बहुत जल्दी ही सिलेबस खत्म हो जाएगा। मैंने टर्म्स पे इतनी सारी वीडियो मैं अपलोड करूंगी क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, ठीक है। तो मैं सभी का सभी अपलोड करूंगी। उसके बाद फिर हम डायरेक्ट बेंथम एंड हुकर का, अ, क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, मेरिट एंड डीमेरिट पढ़ेंगे, एंड फिर फैमिलीज़, ठीक है, बहुत सारी फैमिलीज़ के बारे में फिर हम पढ़ना शुरू करेंगे। आपको क्या करना है, again I am saying subscribe कर लो, उसके अलावा कुछ नहीं करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care, be happy और हंसते रहो, बाय बाय।